एक चीज़ याद रखना हमेशा लाइफ में, जो भी आदमी कुछ भी करता है, सक्सेसफुल होता है, जीतता है, तो घड़ी के वही चौबीस घंटे सभी के पास हैं, लेकिन क्यों सक्सेसफुल होता है, क्यों जीतता है, किस लिए अलग होता है भेड़ चाल से, सिर्फ और सिर्फ उसके माइंडसेट की वजह से। मन के हारे हारे, मन के जीते जीत। यानी कि ये आप पे डिपेंड करता है कि आपको फॉलोवर बनना है, अनुयायी बनना है, या फिर आपको लीडर बनना है, सबसे दुनिया से अलग करना है। अब अलग का मतलब ये नहीं कि गलत काम करो, अलग का मतलब ये कि बी अ लीडर और अपने पेरेंट्स को प्राउड फील कराओ। अब वो किसी भी फील्ड में हो सकता है, कई लोग स्पोर्ट्स में करते हैं, कई एकेडमिक्स में करते हैं, कोई एनवायरनमेंट में कंट्रीब्यूट करता है, कोई सोसाइटी में कंट्रीब्यूट करता है। तो आपको कैसे अलग होना है या कुछ अच्छा करना है, सोसाइटी को कंट्रीब्यूट करना है, ये आप पे डिपेंड करता है। रही बात कि हम नहीं कर पाएँगे या हमसे नहीं हो पाएगा या ये तो ज़्यादा इंटेलिजेंट है या इसके पास रिसोर्सेज ज़्यादा हैं, तो आप जानते हो हमारी सोसाइटी में हर तरह के एग्जाम्पल्स हमने देखे जहाँ पे कि कम रिसोर्सेज वालों ने जिमिंग से अपने आप को इतना पहुँचा दिया कि हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर तक से मिल लिए। और ऐसे लोग भी हैं जिन्होंने कम में पढ़ाई करके I S P C S बन गए। तो रिसोर्सेज और जो इन सब चीज़ों की एक्सक्यूज़ेस जो लेते हैं ना सर्कमस्टांसेस की, वो कुछ भी नहीं है। बेसिकली आप तभी चेन ब्रेकर हो सकते हो अपने परिवार के पॉजिटिव वे में, अगर आप में वो करने का जज्बा हो, आपका माइंडसेट, आपका मन शांत रह के चीज़ों को जो आपने सोचा है वो करेगा, चाहे दुनिया कुछ भी कहे। पॉजिटिव चीज़ की बात कर रही हूँ मैं। और आप उस सफलता को हासिल ज़रूर करोगे अगर आपने अपने मन में काबू कर लिया तो। मन को काबू कर लो तो सबसे ज़्यादा आप दुनिया की सफलता के कदम आप में पड़ेंगे चूमोगे।